हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं आज पार्क गई तो वहाँ पे कुछ लेडीज़ ना पत्ते तोड़ रही थी, कुछ प्लांट्स के पत्ते तोड़ रही थी। तो मैंने उनसे वो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करी कि आप ये पत्ते क्यों तोड़ रहे हो, तो भी आप क्या करोगे इन पत्तों का। तो उन्होंने मुझे सारी इन्फॉर्मेशन दी। वो पांच तरह के पत्ते थे जो वो तोड़ रहे थे। तो मैं आपको वो वाली इन्फॉर्मेशन बताना चाह रही थी कि वो क्यों तोड़ रहे थे। ये वो वाले पत्ते हैं जो वो सारे तोड़ रहे थे। ये सदाबहार के पत्ते हैं। सदाबहार, ये सदाबहार के पत्ते हैं। सदाबहार के पत्ते एंटी डायबिटिक होते हैं। तो उन्होंने बोला कि एंटी डायबिटिक होते हैं इसलिए हम इन्हें ले रहे हैं। और ये है हार श्रृंगार का पत्ता। मैंने छः तरह के पत्ते तोड़े हैं, उन्होंने पांच तोड़े थे, मैंने छः तरह के। ये हार श्रृंगार के पत्ते हैं। ये हमारी बॉडी में जितनी भी नसें होती हैं, स्टिफ होती हैं, उन्हें खोलती हैं, नसों की ब्लॉकेज को मतलब खोलता है। और ये हमारा है मरुआ का पत्ता। ये हमारे पेट को ठीक रखता है, हमारे डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग बनाता है, पेट के कीड़े मारता है। ये है अमरूद का पत्ता। अमरूद का पत्ता हमारे डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग बनाता है, हमारे वेट लॉस में काम आता है। और हम और ये एंटी डायबिटिक भी है। ये कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ता को तो सब जानते ही, वैसे तो इन सब लीव्स को आप सब जानते ही हैं। ये कड़ी पत्ता है, हर घर में यूज़ होता है, कड़ी में डलता है, ढोकले में डलता है। और इसके और बहुत सारे गुण हैं, जैसे ये हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा है और ये एंटी डायबिटिक भी होता है। और सबसे बड़ी बात, ये वेट लूज़ में काम आता है। इससे वेट लूज़ बहुत जल्दी होता है और ये अमरूद के पत्तों से भी वेट लूज़ होता है। ये नीम के पत्ते हैं, ये नीम के पत्ते हैं तो ये एंटी फंगल होते हैं, एंटी बैक्टीरियल होते हैं और इनसे भी वेट लूज़ होता है। और ये हमारे एंटी डायबिटिक भी होता है, शुगर में भी बहुत अच्छा काम आता है। और हमारे ये टीथ के लिए भी बहुत अच्छा है, हमारे मसूड़ों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, हमारे टीथ में कैविटी को ख़त्म करता है, हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा है। और हमारा जब सिर दर्द हो रहा होता है ना, तो सिर दर्द में भी ये बहुत काम आता है। इसको इसको खाने से हमारे सिर दर्द भी ठीक हो जाता है। तो ये जो पाँच छः तरह के पत्ते हैं, ये हम रोज़, आप सोचोगे कि इसको, ये तो कड़वे होते हैं, हम इसको खाएं कैसे? अगर हम इसको अलग अलग खाएंगे तो ये सब हमें कड़वे ही लगेंगे, क्योंकि सब में ही कड़वापन होता है। सब, ये भी कड़वा है, सदाबहार का, नीम का, कड़ी पत्ता, ये सब कड़वे होते हैं, बट इनको हम अलग अलग नहीं खा सकते, तो हम इसको एक शेप में बना के खाते हैं, सबको इकट्ठा करके दो दो पत्ते। ज़्यादा, जिसको ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं वो ज़्यादा पत्ते ले सकता है, बट जिसको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है, जैसे मुझे कुछ भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो मैं इनके सिर्फ दो दो पत्ते लेती हूँ। हार श्रृंगार के तीन पाँच सात में लेने होते हैं, बाकी सबके आप दो दो ले सकते हो ईजिली। अमरूद का एक ही लेना होता है।
तो इनको एक पान की शेप में सबको इकट्ठा करके और करके और इनको खाली पेट सुबह अर्ली मॉर्निंग खाना होता है। और इसे रेगुलर खाने से आपको खुद को रिज़ल्ट मिलेगा तो इसे ज़रूर खाएँ। तो और मुझे भी बताएँ और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड फॉलो करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। Thank you.